क्या खाओगे? क्या खाओगे तो मिठाई में? बर्फी खाओगे? चल बर्फी
दिवाली कहते हैं दिवाली खुशियों का त्यौहार होता है, लेकिन इस दिन भी कुछ लोग ऐसे रह जाते हैं जो बिना कुछ खाए पिए बस यूं ही सो जाते हैं। बस उन्हीं कुछ लोगों की दिवाली मनाने के लिए आज हम निकले अपने सफ़र पर। जब उस बच्ची ने हमसे बोला भैया मुझे मिठाई खाना है, तो हमारा भी दिल भर आया। तो यार हम हिम्मत करके भैया के पास पहुँचे और हमने उनको पूरा बताया कि भैया हम एक छात्र हैं और हमारे पास पैसे नहीं है, क्या आप हमें थोड़ी सी मिठाई पैक करके दे सकते हो? लेकिन कहते हैं ना कि फ्री में सिर्फ दुआ और बद्दुआ ही मिलती है और कुछ नहीं। तो ऐसा ही कुछ हमारे साथ हुआ और हम बाहर चले गए। वो कहावत है ना कि कुछ लेने के लिए कुछ देना पड़ता है। तो बस हमने भी एक पेन और पेपर निकाला और भैया का स्केच बनाने लग गए, इसी आशा में कि काश हमें भी कुछ बदले में मिल जाए। लेकिन आशा करना गलत नहीं है, video में तो कुछ भी हो सकता है। अब ये रियल लाइफ है, रियल लाइफ नहीं, देखते हैं अभी क्या होता है। मेरा दोस्त उमेश, जिसने इस शानदार स्केच को बनाया है, आप उनके YouTube channel Umesh arts को ज़रूर सब्सक्राइब करें और उनको सपोर्ट करें। तो अभी हमारा शानदार स्केच बन के तैयार हो चुका है और दिल की धड़कन भी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। आगे क्या होगा हमें नहीं पता, वो तो चलकर ही पता चलेगा। तो चलिए चलते हैं स्केच देने के लिए।
आपके लिए कुछ है हैप्पी दिवाली के लिए। हैप्पी दिवाली भैया। अच्छा, आपकी फोटो बनाई, कैसा लगा आपको? अच्छा है? अच्छा लगा ना? मेरी तरफ से ये आपके लिए हैप्पी दिवाली। प्रिंट किया क्या? प्रिंट नहीं है, हाथ से ही है सब कुछ। नहीं क्या? अरे यार हाथ से ही है सब कुछ।
तो यार भैया और बाकियों को तो यकीन ही नहीं हो रहा था हमारे शानदार आर्टिस्ट ने इतना शानदार सा स्केच बनाया। उनको लगा कि ये एक प्रिंट आउट है। तो यार इस आर्टिस्ट की तो तारीफ़ करना बनता है। तो एंड में यार भैया को बहुत अच्छा लगा स्केच और उन्होंने दिल से दिल से बिगर बोले भैया जी ने हमको रसगुल्ले का पैकेट थमा दिया। यार हमको भी बहुत अच्छा लगा कि भैया का इतना प्यार देखने को मिला और हम भी बड़े खुश होकर उधर से निकल लिए। अब यार इस बात की बहुत ज़्यादा खुशी थी कि हमने अपनी कला के दम पर किसी को खुश किया और उसी खुशी को दूसरों में भी बांटा।
ठीक है ना? अब खा लेना है ना? अब खुश है ना?
तो ऐसी ही और शानदार वीडियोस देखने के लिए आप हमारे फेसबुक पेज Vinay artist और यूट्यूब पर Umesh art को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तब तक मिलूंगा मैं आपको अगली video में, तब तक के लिए हैप्पी दिवाली, सारानारा।